अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम।
जी, आपका नाम?
आ, मैं अनम बात कर रही हूँ इस्लामाबाद से।
जी कहिए।
मुफ्ती साहब और साहिल साहब दोनों से है। मुझे सवाल ये करना है कि आ, मेरा कुछ अर्सा पहले निकाह हुआ है और आ, मैं लेकिन रुखसती नहीं हुई और मैं अपने वालिद साहब के घर पर ही रह रही हूँ अभी। अब बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि आ, मेरे जो शौहर हैं वो अक्सर औक़ात मुझे मना कर देते हैं कि मैं फ़लानी जगह ना जाऊँ या मैं इससे ना मिलूँ और इस किस्म की मुझ पर पाबंदियाँ लगाते हैं। लेकिन एट द सेम टाइम मेरे वालिद साहब को इन चीज़ों से कोई एतराज़ नहीं है। तो इसमें मेरी थोड़ी सी रहनुमाई फरमाई कि मुझे किसका हुक्म मानना चाहिए, क्योंकि मैं अभी भी अपने वालिद साहब के घर पे रह रही हूँ, तो इसमें मुझे क्या करना चाहिए?
रुखसती आपकी नहीं हुई? जब कल्चर जो होता है, रुखसती नहीं हुई।
नहीं, रुखसती नहीं हुई, निकाह हुआ है वालिद साहब के साथ। ठीक है अनम, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, बहुत शुक्रिया।
ठीक है, ठीक है, thank you जी, thank you
जी मुफ्ती साहब जवाब ले लें ज़रा। जी मुफ्ती साहब,
जी। फिर साहिल साहब, जी साहिल साहब आप सुन रहे हैं क्वेश्चन या रिपीट कर दें आपको?
साहिल साहब से ले लें, फिर मैं ऐड करता हूँ।
जी साहिल साहब।
अच्छा <clears throat> देखें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
जी मुफ्ती साहब।
जब एक ख़ातून का निकाह होता है ना तो घर वालों को चाहिए कि फ़िल फ़ौर उसकी रुखसती का भी बंदोबस्त करें। जब रुखसती नहीं ना करते तो फिर बहुत सारी ख़राबियों का सामना करना पड़ता है, मुआशरती भी, अखलाकी भी और बहुत सारी हैं। तो फ़िल फ़ौर रुखसती ही कर देनी चाहिए। रही बात ये कि ख़ातून फिर किसकी बात माने जब तक रुखसती नहीं हुई, तो याद रखें अगर तो हक महर अदा कर दिया गया तो हक महर अदा करने के बाद ख़ातून के ऊपर लाजिम है कि अपने खावंद की फर्मा बरदारी करे। अब उसके लिए उसके वालिदैन की फर्मा बरदारी से भी ज़्यादा खावंद की फर्मा बरदारी करना लाजिम है और इसी के अंदर आफ़ियत है। अगर नहीं करती तो फिर शरी तौर पर भी गुनाहगार होगी बिलफर्ज़। हाँ, ये उसूल याद रखें कि जहाँ पर अल्लाह ताला की नाफरमानी की बात होगी वहाँ पर मखलूक की इत्तिबा जायज़ नहीं। मिसाल के तौर पे खावंद कहता है नमाज ना पढ़ो तो खावंद की फर्मा बरदारी जायज़ नहीं है। खावंद कहता है ज़कात ना दो, जायज़ नहीं है। अल्लाह ताला का हुक्म मानना वहाँ पर लाजिम है। लेकिन जहाँ पर अल्लाह ताला के हुक्म की अदूली नहीं पाई जा रही वहाँ पर ख़ातून के लिए लाजिम है कि वो अपने खावंद की ही इत्तिबा करे। मैं यहाँ भी ये भी ऐड करना चाहूँगा कि ख़ातून के लिए जो प्रोटेक्शन है ना, जो उसकी हिफाजत, उसके लिए या
आपको आवाज़ आ रही?
जी जी आ रही है।
तो कब्र के अंदर उसकी हिफाजत है या उसके खावंद के घर में। तो इसलिए बेहतरीन हल ये होता है कि निकाह कर दिया है तो फिलफौर रुखसती कर देनी चाहिए।
अच्छा मुफ्ती साहब, कता कलामी की माज़रत चाहता हूँ।
ठीक हो गया।
जी जी
जैसे आपने कहा कि खामद साहब अभी साथ नहीं रहते हैं, अलहदा रहते हैं दोनों, और उन्होंने कहा कि फ़लाँ से नहीं मिलना, फ़लाँ से मिलना, क्या खातून को इजाज़त है कि वो कहे तुसी भी फ़लाने को नहीं जाना तो फ़लाने को नहीं जाना?
नहीं, देखें ये तो एक रजामंदी से चलना चाहिए ना। जो चीज़ें गलत हैं, खावंद गलत करे तो उसको भी चाहिए कि ख़ातून उसको बड़े आसान तरीके से अदब को मलहूज़ खातिर रखते हुए समझाए, वे बेअदबी ना करे, क्योंकि उसके लिए जो रज़ा है ना, अल्लाह ताला की रज़ा भी तब उसको हासिल होगी कि जब खावंद की रज़ा हासिल होगी। तो इसलिए उसको तो
हम्म
एक आपने,
चाहिए कि
हम्म
सॉरी मैं एक चीज़ ऐड कर दूँ, आपने कहा था कि जब एक लड़की बीवी बन जाती है तो अपने माँ बाप से पहले प्रायोरिटी बन जाती है हस्बैंड, तो लड़के के लिए प्रायोरिटी क्या बनती है?
जी
उसके पेरेंट्स ही बनते हैं फिर बीवी आती है, या बीवी का दर्जा क्या, क्या वो भी बताएं ना, मर्द के लिए क्या है?
जी देखिए, लड़का तो जब बालिग हो गया ना, बालिग, जब लड़का बालिग हो गया तो वो तो अपना खुद मुख्तार है। वालदैन बाज़ दफ़ा उसको नहीं छोड़ते तो वो एक अलहदा बात है। हमारी कुछ मुआशरती कवानीन भी हमारे हैं, शरी उसूलों से हट कर ना कुछ हम मुआशरती हम हमने उसूल बना लिए, अगर वो शरीयत से टकराते नहीं हैं तो उसमें कोई हर्ज नहीं।
हम्म हम्म
तो वालदैन बाज़ दफ़ा बच्चे की हिफाजत करते रहते हैं उस वक्त तक कि जब तक उसके आगे बच्चे नहीं हो जाते तब तक, ठीक है ना।
हम्म नहीं उसके हम्म ठीक है।
मेरे ख्याल से उस वक्त तक जब तक वो पचहत्तर साल का नहीं हो जाता।
नहीं ऐसा ऐसा भी बाज़ दफ़ा देखने में
चले जी,
<laughs> बच्चों के लिए, बच्चों के
आया तो इसमें कोई हर्ज नहीं है।
आप thank you for your point.
लिए होती है जी।
Sahil साहब से ज़रा पूछते हैं।
हाँ
साहिल साहब, आपने ऑब्वियसली सुनी होगी, क्वेश्चन भी सुना होगा, या अगर आप कहते तो रिपीट कर देते हैं। आप इस हवाले से क्या कहेंगे?
मैं यही कहूँगा कि ये बाउंड्री जो है ना, माँ माँ बाप को निकाह के वक्त ये लड़की को बताना पड़ता है, लड़के को चाहिए था।
जी साहिल साहब। जी
ये मैं कसूरवार लड़की का जो क्वेश्चन है ना, इसमें कंफ्यूजन असल में लड़के की। This man should have bargained really well कि अभी मुझे आप मेरी बीवी नहीं दे रहे हैं तो क्या मुझे मेरी बीवी का कंट्रोल दे रहे हैं कि नहीं दे रहे? कंट्रोल को ही निकाह कहते हैं, ठीक है। वो तो डील हुई नहीं दोनों की, तो इसलिए लड़की को पता नहीं चल रहा कि बहुत आसान सा सवाल है जो कि गिवन होता है, अस्यूम्ड होता है। हमारे माशरे में कुछ ऐसी चीज़ें जो इस्लाम के सख्त मुनाफी हैं मगर Pakistan में बहुत अच्छी समझी जाती, जिसमें ये तसन्नो और मुरव्वत की वो वाली परवर्टेड किस्में हैं जिसमें लड़का सीधी बात ही नहीं कर सकता। अब इस केस में वो लड़का अपने शोहर, अपने ससुर से एज अ हस्बैंड नहीं बात कर सकता ऑफ द डॉटर, बिकॉज उसने अपनी बीवी अपने घर नहीं लेके आया हुआ। हालांकि बड़ा स्ट्रेट क्वेश्चन है that you are keeping my wife, आप रख रहे हैं मेरी बीवी को अपने पास क्योंकि अल्लाह ताला ने आपको वो एज अ बेटी दी हुई थी, मगर कंट्रोल किसका होगा इसके ऊपर प्रॉपर लिखत पढ़त कर लें, इसी को निकाहनामा कहते हैं। अब वो लड़की को पता नहीं है कि कौन उनका असल में जो वली है वो इस वक्त कौन है, तो वो इसलिए बेचारी कंफ्यूज है। ये लड़के का कसूर है, लड़की का नहीं। लड़की को चाहिए पहले अपने शोहर से बात करे कि भाई अपने मेरे बाप से बात करके मेरे ऊपर ये क्लियर डिमार्केशन बताओ, who is going to call the shots, कौन बताएगा कि मैं कहाँ कहाँ जाऊँ कहाँ नहीं, क्योंकि ये इस वक्त तुमने मुझे अपने बाप की इजारादारी में छोड़ा हुआ है, तो एक म्यान में दो तलवारें नहीं हो सकती। ये लीडरशिप का फुकदान है और कुछ नहीं उस लड़के की तरफ से जिसने शादी की है।
अच्छा साहिल साहब, लेकिन यहाँ पर जो मुआशरती जैसे अभी
अगर आपके ज़हन में ये सवाल आए ना, जी जी मैं आता हूँ मुआशरती पे, मैं इसी खिलाफ तो मूवमेंट कर रहा हूँ। Pakistan में ये या अय्युहल्लज़ीना आमनु तकुल्लाह वक़ूलू क़ौलन सदीदा के खिलाफ जो कल्चर के हमारे कुछ ख़ास अनासर हैं वो हमारे यहाँ बड़े पसंद किए जाते हैं कि लड़के में बहुत तमीज़ और तहजीब है, ये ऐसे बड़ों से ऐसे बात नहीं करता। हालांकि यहाँ पे आप बड़ों से बात करनी पड़ेगी कि मेरी बीवी या तो मुझे दे दो या फिर मुझे उसका कंट्रोल दे दो, ठीक है, मगर ये बात करते ही इतनी मायूब हो जाएगी कि रिश्ता भी टूट सकता है।
हम्म।
Pakistan ने दीवारें खड़ी की हुई अपने और इस्लाम के बीच में। मैं इसलिए कहता हूँ Pakistan से निकलो और इस्लाम में दाखिल हो जाओ, वो यहाँ पे आके कहता हूँ। अब ये जो दूसरा सवाल है जो बुशरा ने पूछा है वो वो बड़ा जेन्युइन सवाल है कि वो आ, अपनी बीवी को अपने माँ बाप के ज़ेरे असर, अपने लड़का है, ये तो लड़की अपने बाप के घर पे है तो उसमें तो कोई मसला नहीं हो रहा लड़की को। यही लड़की अगर बाप शौहर के बाप की तरफ चली जाती है और उम्र वहां गुजारती है तो ये तो ये वो वाला बोझ है जो अल्लाह ने नहीं डाला हुआ उसके ऊपर। और फिर ज़बरदस्ती की जाती है Pakistan में कि ये बदतमीज़ औरत है कि ये अपने ससुर और सास की खिदमत नहीं करती।
बिल्कुल सही बात।
वो करे बेशक तो वह एहसान के तौर पे करे, बाकायदा इसका वो पैसा ले सकती है। इस्लाम ने उसको इजाज़त दी भी कि भाई उसको अपने माँ बाप अल्लाह ने दिए थे, एक वक्त में एक आदमी के दो माँ बाप होते हैं, एक माँ एक बाप, वो अल्लाह ताला ने आपकी चादर में दिए हैं, वो बोझ उठा सकते हैं। आप एक बंदे के दो माएँ दो बाप हों, वो कैसे बेचारी क्या करेगी वो। दूसरा अपने शौहर की भी खिदमत करे और उसके बाप और बाप की भी। ये अल्लाह ताला ने लड़के को फ़र्ज़ दिए है। लड़का, ये जो बुशरा ने सवाल किया था ना प्रायोरिटी नंबर वन क्या है शादी के बाद लड़के की, तो बुशरा बच्चा प्रायोरिटी नंबर वन माँ ही है, प्रायोरिटी नंबर टू माँ ही है, प्रायोरिटी नंबर थ्री माँ ही है, प्रायोरिटी नंबर चार बाप है और पांच प्रायोरिटी नंबर है जो वो बीवी बनती है। गौर से समझ लें, प्रायोरिटी मैट्रिक्स अल्लाह ने बताई भी हमें। उस लड़की को पता होना चाहिए कि इसके माँ बाप अभी जिंदा है, इसने फुल टाइम खिदमत करनी है, मगर अब ये इतनी उम्र का हो गया कि अब शादी करे तो मुझे अलग से जगह दे लेके दे और वहां पे मुझे आ, उन हकूक के अंदर रखे जो अगर आपको पता चल जाए ना मुसलमान खातून को कि इस्लाम ने बीवी के क्या हकूक दिए हैं, तो आप किसी और दुनिया की और किसी बहस में ना जाएं। वो लिस्टें निकालें जो औरत को अल्लाह ताला ने हकूक दिए हैं और वो हकूक पूरी तरह एंजॉय करें। प्रायोरिटी को इस्लाम में हकूक ही बोलते हैं बेटा। तो ये दोनों sides of the picture
Thank you, बहुत शुक्रिया, thank you जी।
नहीं, लेकिन मुआशरती जो इकदार हैं वो, अच्छा साहिल साहब यहीं से दोबारा आगे बढ़ेंगे, कॉलर शामिल कर लेते हैं।
ये बहुत ज़रूरी है कि आपको पता
क्या मुआशरती इकदार फिर इस्लामी कवानीन के ऊपर हावी नज़र आती हैं? इस पर आगे बात करते हैं। कॉलर जी हमारे साथ कौन साहब?
आए ना, बिल्कुल आए, उसको तोड़ने का नाम ही
अस्सलाम वालेकुम। जी जी कॉलर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम।
अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप?
जी।
ठीक हैं?
जी वालेकुम सलाम। कौन साहब है, कहाँ से, बताइएगा क्या पूछना चाहते हैं जी?
लाहौर से। आ, मेरा क्वेश्चन Sahil Adeem साहब से है। आ, इस क्वेश्चन के दो सेक्शंस हैं, आ, बेटी और बेटे के मामले में। When parents want to get their daughter married by the choice of उनकी अपनी चॉइस के मुताबिक, राइट, और when it turns out to into a disaster, तो वो अक्सर Pakistan में कह दिया जाता है कि जी ये तो बेटी के नसीब थे। और बेटे के अगर देखा जाए तो Most of the parents they look for materialistic parameters, ठीक है, और uh, उसमें आके जो बेटों की शादियां जो लेट होती हैं, ठीक है, उसके ऊपर जो है वो can we question our parents Islamic point of view से?
हम्म
क्योंकि जब uh, एक वो कहा भी जाता है कि माँ बाप को तक ना बोलो, ठीक है, तो उस कॉन्टेक्स्ट में बहुत सारे लोग कहते हैं कि माँ बाप का जो डिसीजन उन्होंने ले लिया, you can not question that.
हम्म
उसके बारे में काइंडली बता दीजिए।
ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका जी, बहुत शुक्रिया। साहिल साहब।
अपनी उम्र को हो जाए तो उसको नहीं वली की इजाज़त निकाह के लिए, वो खुद वली है उस औरत के लिए जिसकी उसने निकाह कर रहा है। तो अगर आपने निकाह करना है और आप इस काबिल हैं कि निकाह करना है, उस औरत को इस्लामी तौर पे हकूक दे सकते हैं, वो वाले जो कि इस्लाम ने कहा है। तो आप आप क्यों ढूंढ रहे फिर रहे हैं कि आ, मतलब लड़की को ज़रूरत है वली की इजाज़त की, आ, लड़के के लिए नहीं ऐसी कोई तखसीस। So man is a decision maker, man is a leader. ये अगर माँ बाप ने आ, नहीं बताया तो आपको पता होना चाहिए that you are supposed to take care of your own self separately, independently, other than taking care of your father and mother. मेरा तो मौक़िफ़ बहुत आसान है, पंद्रह सोलह साल का लड़का कि माँ बाप होते ही नहीं, याद रखिएगा, ये मौक़िफ़ समझ लें आप, ये जुमला पूरी तरीके से एब्जॉर्ब करें। जैसे ही लड़का चौदह पंद्रह साल का हो जाए, लड़की भी, उसके माँ बाप नहीं होते, अब वो रखवाला होता है, रखवाली होती है अपने माँ बाप की। इस लेवल पे डेवलपमेंट होनी चाहिए एक इंसान की। हमारे तीस तीस साल के लड़के लड़कियों की नौकरानियां उनकी माएँ बनी होती। ये लड़का क्यों बोल रहे हैं, तो तो you know बाबा जी होने चाहिए थर्टी फाइव फोर्टी ईयर अपने माँ बाप की से अपनी खिदमतें करवा रहे हैं, और माओ को भी खुशी हो रही है अपने बच्चों की खिदमत करने की। ये ये सख्त गुनाह की बात है, अल्लाह ताला ने इसको कभी भी नहीं पसंद करना। माओ की खिदमत के लिए बच्चे पैदा होते हैं, माएँ खिदमत करने के लिए नहीं बच्चे पैदा करती। ये बहुत आसान करके समझें कि माएँ जो अपने शहजादों को पालने के लिए, आंखों के तारों को हर वक्त चमकाने के लिए उनके काम में जुटी रहती हैं, उनको दोज़ख में झोंक रही हैं। उन माओ को पता होना चाहिए कि एक लड़के को जब आपने बालिग कर दिया उसके बाद वो आपकी आपकी फिक्र करेगा, आप नहीं उसकी फिक्र करेंगे। इस लेवल पे कैपेबिलिटी दें उसको, नॉलेज और स्किल्स दें। अब रही बात जो भाई का पहला क्वेश्चन क्वेश्चन का पहला पार्ट था, लड़की शादी जबरदस्ती करते हैं और घर टूट जाता है, फिर कहते हैं नसीब है। जी नसीब ही है, मगर नसीब में ऐसे माँ बाप लिखे हुए हैं, वो बदनसीबी है कि जो जबरदस्ती उसको झोंकते रहते हैं हर वक्त, है तो वह नसीब, इसमें तो कोई शक नहीं।
ठीक है, वो जी मुफ्ती साहब।
देखें, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि जिसके अंदर ना हम मुआशरे को भी देखें देखते हैं, इस्तेहसान को भी देखते हैं
अच्छा, ज़्यादातर लड़कियों को ये भी नहीं पता कि एक निकाह के बाद ना,
हम्म
कि बाज़ दफ़ा एक उसूल से उसूल एक बना होता है, हुकूक मुतअय्यन होते हैं, लेकिन उन हुकूक को बाज़ दफ़ा छोड़ देने में ना बहुत ज़्यादा आफ़ियत होती है।
हम्म
मसलन मेरा किसी चीज़ पे हक बनता है कि ये चीज़ मेरा हक है, लेकिन मैं कहता हूँ कि मैं अपने हक को छोड़ देता हूँ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो फरमान बिल्कुल वाज़ेह है कि हक पर होने के बावजूद भी अगर कोई बंदा अपने हक को छोड़ देता है झगड़े को ख़त्म करने के लिए, तो अल्लाह ताला उसकी इज़्ज़त को बढ़ाता है।
छोड़ देना,
तो हमें हमेशा।
इस बात को मलहूज़ खातिर रखना कि मेरा फ़लाँ हक बनता है, मुझे ये चाहिए, ये हुकूक की जंग से बाहर निकल के अगर हम फ़राइज़ की जंग भी कभी कर लें और हम कहें कि हम अपना हक माफ़ करते हैं, तो मेरे ख़्याल से मुआशरे के अंदर बहुत ज़्यादा अमन पैदा हो जाएगा। जहाँ तक बात है ना कि एक बच्चे की ज़िम्मेदारी नहीं होती वालदैन के ऊपर, बिल्कुल ऐसे ही है, लेकिन एक माँ के हाथ का खाना पका हुआ और माँ जब अपनी मोहब्बत से अपने बच्चे की एक खिदमत करती है ना, तो ये भी एक मोहब्बत का जज्बा होता है। और बच्चे को चाहिए, यहाँ पर मैं ये भी ऐड करना चाहूँगा, बच्चे को चाहिए कि अपनी माँ को कहे कि अम्मा जी आपने वो जो मुझे पैदा कर दिया ना और मुझे तरबियत दे दी, आपने ये बहुत बड़ा एहसान किया, अब मुझे अपने काम खुद करने चाहिए। लेकिन इसके बावजूद अगर माँ काम करती है बच्चे के, तो इसमें कोई मुज़ायका भी नहीं होना चाहिए।
बिल्कुल ठीक बात।
दूसरी बात ये कि एक बीवी,
नहीं, लेकिन फिर यहाँ पर तरबियत के एतबार से जो साहिल साहब का मानना है, जो साहिल साहब के जो गुफ्तगू कर रहे हैं, तरबियत के एतबार से फिर आप तो उनको एक तरह से हैंडीकैप भी कर देते हैं कि नहीं नहीं नहीं, ए मुंडा इन्हें कुछ नहीं करना ना, एनु साइड ते रखो।
नहीं, I think अपनी मदद आप वाला एक कॉन्सेप्ट होना
नहीं नहीं ऐसा ऐसा नहीं होना चाहिए।
हाँ।
चाहिए, अपने काम खुद करने चाहिए।
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु, देखिए हमारे लिए ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़िंदगी हमारे लिए मशअल राह है और उसी पर चलने में आफ़ियत है। करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम तो अपने काम आपने खुद फरमाए, आपने हत्ता कि अगर जो एक कपड़ा है फट जाता तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको खुद पैवंद लगाते।
हम्म। पैमन भी। हम्म।
और जी।
मुफ्ती साहब, मैं इनसे भी यही सवाल, आप इस हवाले से क्या कहेंगी?